Hello friends, welcome to my channel learn with Mahi. आज 26 February है और आज के करंट अफेयर्स के जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं वो हम आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और उससे रिलेटेड फैक्ट्स भी मैं आपको बताऊंगी। तो आप पूरा वीडियो ध्यान से देखना और आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट सेक्शन में बताएं। और आज के क्वेश्चंस की PDF आप डाउनलोड कर सकते हैं Telegram Channel से। चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, लिंक पर क्लिक करके आप ग्रुप ज्वाइन भी कर सकते हैं, वहां आपको सारी PDF एक जगह मिल जाएंगी। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन इज, पूर्व जस्टिस एस अब्दुल नज़ीर ने किस राज्य के राज्यपाल के रूप में शपथ ली है? So correct answer is D, Andhra Pradesh. Andhra Pradesh की राजधानी विशाखापट्टनम है और आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी हैं। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री ने 20 केंद्रों पर पर्यटक थानों का उद्घाटन किया है। आंध्र प्रदेश ने अपनी नई राजधानी विशाखापट्टनम घोषित की है और पहले इसकी राजधानी अमरावती थी। अग्निकुल कॉस्मोस ने भारत का पहला निजी लॉन्चपैड श्रीहरिकोटा में स्थापित किया। इसरो ने पहले निजी रॉकेट का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण श्रीहरिकोटा से किया। आंध्र प्रदेश सरकार ने पाठ्यपुस्तकों में फातिमा शेख पर एक पाठ शामिल किया है। सेकंड क्वेश्चन इज, भारत और किस देश के बीच सातवीं वार्षिक रक्षा वार्ता आयोजित की गई है? So correct answer is B, Sri Lanka. Sri Lanka के प्रधानमंत्री दिनेश गुणवर्धने हैं और राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे हैं। श्रीलंका की दो राजधानी है, एक कोलंबो और दूसरी श्री जयवर्धनापुरा कोटे। श्री जयवर्धनापुरा कोटे श्रीलंका की प्रशासनिक राजधानी है और कोलंबो व्यापारिक राजधानी है। श्रीलंका की करेंसी श्रीलंकाई रुपया है। दिवंगत सीडीएस विपिन रावत के सम्मान में श्रीलंका के श्री मुक्तिनाथ मंदिर में घंटी लगाई गई है। भारत ने आर्थिक सहायता योजना के अंतर्गत श्रीलंका को 50 बसें प्रदान की हैं। 2024 में अंडर 19 वर्ल्ड कप की मेजबानी श्रीलंका करेगा। श्रीलंका के उपन्यासकार शेहान करुणातिलका के उपन्यास को 2022 का बुकर पुरस्कार मिला। चीन को पछाड़कर भारत श्रीलंका के सबसे बड़े ऋणदाता के रूप में उभरा है।
थर्ड क्वेश्चन इज, किस देश ने पाकिस्तान को 700 मिलियन डॉलर का ऋण स्वीकृत किया है? So correct answer is D, China. China के राष्ट्रपति शी जिनपिंग हैं और राजधानी बीजिंग है। चाइना की करेंसी रेनमिनबी है, जिसे चाइनीज युआन के नाम से भी जाना जाता है। चाइना ने अमेरिका में अपने दूत चीन गांग को नया विदेश मंत्री बनाया है। वैज्ञानिक पत्रों के प्रकाशन में चाइना शीर्ष पर रहा है। चाइना ने अपने अंतरिक्ष स्टेशन के लिए मेंगटियन नामक लैब मॉड्यूल लॉन्च किया है। चाइना ने कोविड के खिलाफ पहला इनहेलेबल वैक्सीन लॉन्च किया है। विश्व में मछली के उत्पादन में चाइना शीर्ष पर रहा है। फोर्थ क्वेश्चन इज, सीआरपीएफ ने कहाँ अपना एटी फोर्थ स्थापना दिवस समारोह आयोजित करेगा? So correct answer is D, Chhattisgarh. Chhattisgarh के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल हैं और गवर्नर विश्वभूषण हरिचंदन हैं और छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर है, जिसका नाम बदलकर अटल नगर कर दिया है। छत्तीसगढ़ सरकार ने युवाओं को बेरोजगारी भत्ता देने की घोषणा की है। छत्तीसगढ़ के सरकारी कर्मचारी अब पुरानी और नई पेंशन योजना में से किसी एक का चयन कर सकते हैं। छत्तीसगढ़ के निजात अभियान को आईएसीपी 2022 पुरस्कार मिला। छत्तीसगढ़ सरकार ने टाटा टेक्नोलॉजी के साथ समझौता किया है। छत्तीसगढ़ सरकार ने अनुसूचित क्षेत्रों में पंचायत अधिकारों के विस्तार को लागू किया। फिफ्थ क्वेश्चन इज, किसे विश्व बैंक का नेतृत्व करने के लिए नामित किया गया है? So correct answer is A, Ajay Banga. ये मास्टर कार्ड के पूर्व सीईओ हैं। इनको अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने विश्व बैंक का नेतृत्व करने के लिए नामित किया है। नीति आयोग के नए सीईओ बीवीआर सुब्रमण्यम को नियुक्त किया गया है। भारतीय अमेरिकी नील मोहन यूट्यूब के नए सीईओ बने हैं। संयुक्त राष्ट्र सामाजिक आयोग के बासठवें सत्र की अध्यक्ष रुचिरा कंबोज चुनी गई हैं। आईसीएआई ने अनिकेत सुनील तलाटी को अपना नया अध्यक्ष नियुक्त किया है।
इलाहाबाद हाईकोर्ट का मुख्य न्यायाधीश राजेश बिंदल को नियुक्त किया गया है। सिक्स्थ क्वेश्चन इज, किस राज्य सरकार ने अमृत नगरोत्थान योजना की घोषणा की है? So correct answer is D, Karnataka. Karnataka के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई हैं और राजधानी बैंगलोर है। कर्नाटक के गवर्नर थावरचंद गहलोत हैं और यहाँ पर कन्नड़ भाषा बोली जाती है। कर्नाटक के मुख्यमंत्री ने बैंगलोर शहर के व्यापक विकास के लिए इस योजना की घोषणा की है। कर्नाटक के मुख्यमंत्री ने 108 नम्मा क्लिनिक लॉन्च किए हैं। कर्नाटक में एशिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर कारखाना खोला गया। आधुनिक सिंचाई प्रणाली वाली नारायणपुर लेफ्ट बैंक नहर का उद्घाटन कर्नाटक में किया गया। केंद्र सरकार ने कर्नाटक में कलासा बंडूरी परियोजना को मंजूरी दी। अमित शाह ने कर्नाटक के मांड्या में मेगा डेयरी का उद्घाटन किया। कर्नाटक सरकार ने खाना बदोश समुदायों के लिए विकास बोर्ड की स्थापना की। सेवेंथ क्वेश्चन इज, किस देश ने डेंगू के बढ़ते प्रकोप के कारण स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा की है? So correct answer is C, Peru. Peru की राजधानी लीमा है और यहाँ की करेंसी सॉल है और यहाँ की महिला राष्ट्रपति डीना बोलुआर्टे हैं। Eighth question is, Rudrankksh Patil ने आईएसएसएफ विश्व कप 2023 में 10 मीटर एयर राइफल में कौन सा पदक जीता है? So correct answer is A, स्वर्ण पदक। इन्होंने अभी मिस्र के काहिरा में आईएसएसएफ विश्व कप 2023 में 10 मीटर एयर राइफल में स्वर्ण पदक जीता है। नाइन्थ क्वेश्चन इज, किस देश ने फंसे हुए यात्रियों को वापस लाने के लिए सोयूज अंतरिक्ष यान लॉन्च किया है? So correct answer is B, Russia. रूस की राजधानी मॉस्को है और यहाँ की करेंसी रशिया रूबल है। और रशिया के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन है और रशिया की अंतरिक्ष एजेंसी रोस्कोस्मोस है। अक्टूबर माह में भारत का शीर्ष तेल आपूर्तिकर्ता रूस बना है। फाइनेंशियल ईयर 2023 में रूस भारत के पिग आयरन का सबसे बड़ा आयातक बना।
रूस भारत का सातवां सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार बना है। रूस ने पूर्व अमेरिकी सुरक्षा कॉन्ट्रैक्टर एडवर्ड स्नोडेन को अपनी नागरिकता प्रदान की है। टेंथ क्वेश्चन इज, किस शहर में अखिल भारतीय ताइक्वांडो चैंपियनशिप का आयोजन किया जा रहा है? So correct answer is D, New Delhi. Eleventh question is, संयुक्त राष्ट्र ने कितने साल बाद यूक्रेन छोड़ने के लिए प्रस्ताव को मंजूरी दी है? So correct answer is B, एक साल बाद। ट्वेल्थ क्वेश्चन इज, किसे जिनेवा में आईएलओ के बाह्य लेखा परीक्षक के रूप में चुना गया है? So correct answer is A, Girish Chandra Murmu. Thirteen question is, किस देश के सर्जियो रामोस ने अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल से संन्यास की घोषणा की है? तो correct answer is A, Spain. Spain की राजधानी मैड्रिड है और स्पेन की करेंसी यूरो है और प्रधानमंत्री पेड्रो सांचेज हैं। फोर्टीन क्वेश्चन इज, आईएएफ ने किस नाम से स्वदेशी डेटा लिंक संचार विकसित किया है? So correct answer is C, Vayu link. Fifteen question is, किस कंपनी के चेयरमैन सज्जन जिंदल ने एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2022 का खिताब जीता है? So correct answer is D, JSW. Sixteen question is, बाईसवें विधि आयोग का कार्यकाल कब तक के लिए बढ़ाया गया? So correct answer is B, August 2024। Seventeen question is, किसने संगीत नाटक अकादमी की फेलोशिप और संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार प्रदान किए हैं? So correct answer is A, Draupadi Murmu. Eighteenth question is, किस विधानसभा ने भर्ती परीक्षाओं में पेपर लीक रोकने के लिए विधेयक पारित किया? So correct answer is B, Gujarat. Gujarat के मुख्यमंत्री भूपेंद्र भाई पटेल हैं और गवर्नर आचार्य देवव्रत हैं और गुजरात की राजधानी गांधीनगर है। नाइनटीन क्वेश्चन इज, मुंबई में चर्च गेट रेलवे स्टेशन अब किस भारतीय आरबीआई गवर्नर के नाम से जाना जाएगा? So correct answer is D, C D Deshmukh.
ट्वेंटियथ क्वेश्चन इज़, दुनिया के छठे सबसे बड़े इक्विटी बाजार के रूप में कौन भारत से आगे निकला है? So correct answer is B, Britain. Britain के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक हैं और ब्रिटेन की राजधानी लंदन है और करेंसी पाउंड स्टर्लिंग है। पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी को यूके के द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑनर से सम्मानित किया गया है। जागृति यादव एक दिन के लिए भारत में यूके की उच्चायुक्त बनी है। यूके ने अमीरों के लिए कर में कटौती के प्रस्ताव को रद्द कर दिया है। लंदन में दादा भाई नौरोजी के घर को ब्लू प्लेक सम्मान मिला है। क्यूएस द्वारा जारी बेस्ट स्टूडेंट्स सिटी इंडेक्स 2023 में लंदन शीर्ष पर रहा है। Thanks for watching my video. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो आप लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करें। Thank you.